आज मैं अपनी बात शुरू करने से पहले कुछ वीडियो दिखाना चाहता हूं। BharatJodoYatra के हाल का वीडियो है, आप ये वीडियो देखिए पहले, फिर आपसे बात करता हूं। देखिए,
Pulwama आतंकी हमला हुआ, उसमें लैप्स हुआ है।
लैप्स हुआ है, बिल्कुल लैप्स हुआ है।
तो दिग्विजय जी, आपने सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर भी
मीडिया को धमकाने का वीडियो है और इसी यात्रा से जुड़ा हुआ एक दूसरा वीडियो भी देख लीजिए। ये देखिए आप,
Please allow us to walk.
Media को धमकाया जा रहा है इसमें भी। और एक और वीडियो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, इसी यात्रा से जुड़ा हुआ वीडियो है, ये भी देख लीजिए।
Give a statement regarding Pulwama.
No, mister, please ask him.
But Please, we have answered.
You please ask him.
Now don't just, just move on. We, we are just move on, move on. Please move on. Please move on. Let's walk.
अब इन तीनों वीडियो में जो शख्स मीडिया को धमका रहा है, उसे सवाल पूछने से रोक रहा है, ये कौन है? मुझे लगता है इस समय हर कोई जानता है, ये शख्स कोई और नहीं बल्कि जयराम रमेश है। इस समय BharatJodoYatra में जो कुछ भी चल रहा है, जो कुछ भी हो रहा है, इसकी जिम्मेदारी जयराम रमेश पर है। बल्कि अगर आपको सही मायने में समझना हो तो BharatJodoYatra में RahulGandhi के बाद अगर कोई सबसे कद्दावर शख्स है तो ये जयराम रमेश ही हैं। BharatJodoYatra की जब शुरुआत हुई ना, तब से ये जुड़े हुए हैं। ये मीडिया के प्रभारी हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं और RahulGandhi की बातचीत का हर मुद्दा तय करते हैं। तो सवाल ये है कि आखिर जयराम रमेश क्या चाहते हैं कि BharatJodoYatra में किस बात पर चर्चा की जाए, क्या सवाल पूछा जाए? इसका जवाब भी RahulGandhi ने ही दिया है। एक बार मैंने जब वीडियो में तलाशना शुरू किया ना, तब ये बाइट मिली है, जरा सुनिए।
मैं आपसे शर्त लगा लेता हूं कि प्रेस वाले आज सब सवाल पूछेंगे, आगे पीछे दाएं बाएं, यात्रा, सचिन पायलट, अशोक गहलोत, सब पूछेंगे, मगर, मगर China के बारे में एक सवाल नहीं पूछा जाएगा।
लेकिन एक सवाल यह भी है कि आखिर RahulGandhi कौन सा जवाब देना चाहते हैं चीन के मुद्दे पर, तो आखिर वो कौन से सवाल का इंतजार कर रहे थे, वो भी आपको सुनाता हूं, सुन लीजिए जवाब।
वो युद्ध की तैयारी कर रहे हैं और हमारी सरकार इस बात को छुपाती है।
यानी चीन जो है युद्ध की तैयारी कर रहा है और RahulGandhi खुद कह रहे हैं कि दो तीन साल से वो इस बात को इस देश में बता रहे हैं, आगाह कर रहे हैं, ये भी सुन लीजिए।
मैं इसको अब दो तीन सालों से कह रहा हूं, वो बिल्कुल क्लियर है और सरकार उसको छुपाने की कोशिश कर रही है, सरकार उसको इग्नोर कर रही है।
लेकिन राहुल जी, इसमें कौन सी नई बात है? चीन एग्रेसिव है या इस तरह की तैयारी कर रहा है, ये आज की तो बात नहीं है। बल्कि अगर मैं आपको दिखाऊं कुछ दस्तावेज के जरिए तो आपके परनाना नेहरू के शासनकाल में ही चीन भारत की जमीन को लगातार खाए जा रहा था, कब्जा कर रहा था। लेकिन आपके परनाना जो देश के पहले प्रधानमंत्री हैं नेहरू, वो तो इग्नोर कर रहे थे। और तब भी, मैं कई दशक पुरानी बात बता रहा हूं आपको, 70 साल पुरानी, 4 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को लोकसभा में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने नेहरू की चीन नीति की धज्जियां उड़ाते हुए यही बात कही थी जिसका दावा आज आप कर रहे हैं। देखिए क्या ये बड़ा, ये ऐसा दस्तावेज है आपको सामान्य रूप से मिलेगा नहीं। आप देखिए उन्नीस सौ उनसठ में वाजपेयी जी क्या कहते हैं लोकसभा के अंदर। मैं एक बात और कहना चाहता हूं, अभी भारत ने फैसला किया है कि हम चीन को संयुक्त राष्ट्र संघ में लाने के प्रस्ताव को इस बार फिर से उठाएंगे। पिछले 7 सालों से हम इस प्रश्न को उठा रहे हैं। देखिए मैं काम की चीज आपको दिखाना चाहता हूं। जैसा मैंने कहा, चीन से मित्रता का यह अर्थ नहीं है कि वह लात मारते जाए और हम उनके चरणों को चूमते जाएं। मित्रता आत्मसम्मान के आधार पर हो सकती है। चीन आक्रमणकारी है, चीन हमारी सीमा पर प्रवेश करने आया है। यानी जो बात आज जब ये क्या नाम है RahulGandhi कह रहे हैं और बता रहे हैं कि बड़ी गोपनीय बातें बता रहे हैं, वो गोपनीय नहीं है। ये तो वाजपेयी जी ने भी उन्नीस सौ उनसठ में ही चेता दिया था और उसके बाद हमला किया था चीन ने। लेकिन नेहरू जी कहां सचेत हुए। लेकिन मोदी राज में परिस्थितियां बदल गई हैं दोस्तों, क्योंकि मोदी राज में चीन ने 2 बार हिमाकत की और दोनों बार उसे मुंह की खानी पड़ी। और तब उन परिस्थितियों में RahulGandhi चीन को लेकर भारत को क्या डराने की कोशिश कर रहे हैं।
उनका पूरा प्रिपरेशन चल रहा है, उनका लद्दाख की साइड और Arunachal की साइड पूरा ऑफेंसिव प्रिपरेशन चल रहा है।
RahulGandhi ये भी कह रहे हैं कि भारत की सरकार सोई हुई है, ये भी सुनिए।
हिंदुस्तान की सरकार सोई हुई है, इस बात को हिंदुस्तान की सरकार सुनना नहीं चाहती है।
अब भारत सरकार सोई हुई है, इस मामले में RahulGandhi को एक बार फिर एक पुराना बयान दिखाना पड़ेगा। देश के पहले प्रधानमंत्री का ही बयान है, जवाहरलाल नेहरू का, और यह बयान है 14 अगस्त उन्नीस सौ बासठ का, जो लोकसभा में दिया गया है। और इसमें नेहरू क्या कहते हैं, उन्नीस सौ सत्तावन में चीन ने हमारे क्षेत्र में पहली बार अतिक्रमण किया। हमें उस सड़क के बारे में उन्नीस सौ सत्तावन के अंत या अथवा उन्नीस सौ अट्ठावन में पता चला। मतलब नेहरू खुद कह रहे हैं कि चीन ने हमारी जमीन पर कब्जा कर लिया और हमें पता ही नहीं चला, ये वो कह रहे हैं। और इसके आगे एक और बात कहते हैं, आप देखिए, जब उन्नीस सौ उनसठ में हमने चीनी सरकार के पास इसके बारे में विरोध प्रकट किया तो उन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी RahulGandhi मोदी पर चीन को लेकर आरोप लगाते हैं। अब आप मुख्य मुद्दे को समझिए, मैं कहना क्या चाहता हूं कि भारत जोड़ो यात्रा में RahulGandhi लगातार चीन के मुद्दे पर मोदी सरकार को घेर रहे हैं, लेकिन उसी भारत जोड़ो यात्रा की जिम्मेदारी किसको दी है? एक ऐसे शख्स को जो चीनी परस्त होने का जिन पर लगातार आरोप लगता रहा। जब वो इस देश के केंद्रीय मंत्री थे तब उन्होंने ऐसी नीतियां लागू की जिससे चीन को लगातार फायदा होता रहा और भारत को लगातार नुकसान होता रहा। आज के इस वीडियो में यही दिखाऊंगा दोस्तों, लेकिन उससे पहले आपको एक इनका 13 साल पुराना बयान सुनाता हूं जिसमें चीन को लेकर क्या कह रहे हैं आपको समझना जरूरी है।
So India and China have, have had, you know, very close coordination, very close links.
अब आज के इस वीडियो में मैं ये दिखाऊंगा कि पर्यावरण मंत्री रहते जयराम रमेश ने किस प्रकार भारत के हितों को नुकसान पहुंचाया, चीन के हितों की पैरवी की, साथ ही आज भी उसी मुद्दे को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। आज के इस वीडियो में RahulGandhi के सबसे करीबी और भारत जोड़ो यात्रा के दूसरे सबसे महत्वपूर्ण चेहरे जयराम रमेश के China कनेक्शन का पर्दाफाश करूंगा। जयराम रमेश के बारे में एक बात आप समझ लीजिए कि 2014 के बाद ये लगातार हाशिए में थे, लेकिन 2022 में अचानक ये RahulGandhi के करीबी हो गए। इन्होंने भारत जोड़ो यात्रा की पूरी रणनीति बनाई, उसकी तैयारी की और 7 सितंबर 2022 को कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत हुई। और इस यात्रा के जरिए मैंने कई बार आपको दिखाया कि उन सारी शक्तियों को एकजुट करने की कोशिश हुई जो प्रधानमंत्री मोदी को सत्ता से बेदखल करना चाहते हैं, उन ताकतों की मदद ली गई। लेकिन ये बात आप समझ लीजिए दोस्तों, और मैंने कई बार आपको दिखाया है कि भारत जोड़ो यात्रा के दौरान RahulGandhi ने लगातार चीन के मुद्दे को उठाए रखा और इसी यात्रा में जयराम रमेश का को महत्व मिलना, जो चीन के प्रति बहुत ही सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं और इनकी नीतियां संदेह के घेरे में रही हैं, इन दोनों का इस भारत जोड़ो यात्रा में मिलना एक संदेह तो पैदा करता ही है। और एक बात ध्यान रखिए कि जयराम रमेश जब यूपीए सरकार के केंद्रीय मंत्री थे ना, तो चीन के प्रति जो इनका अपनापन उमड़ता था और जो प्रेम दिखता था, वो भी गजब का था। एक बयान आपको सुनाना चाहता हूं कि चीन के प्रति इनका प्रेम किस प्रकार से रह रहकर उमड़ता था, जरा सुनिए आप।
In the early 80s, India was far ahead of many other countries in solar energy, in wind energy, old technology. But 25 years later, countries like China have moved ahead of it.
इतना ही नहीं, 2010 में जब चीन को लेकर मीडिया इनसे कोई सवाल पूछता था ना, तो ये चुप करा देते थे, बोलते थे चुप रहिए, शांत रहिए, सुनिए ना।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, हेलो, हेलो, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। कृपया शांत रहिए।
इसके बाद 2010 में इन्होंने, जयराम रमेश ने चीन की यात्रा की और चीन के लोगों का दिल जीत लिया। कोई इनका विरोध करता था ना, तो चीन के समाचार पत्रों में जयराम रमेश की प्रशंसा में लेख लिखे जाते थे, और कोई विरोध करता था भारत में तो चीन में इनके प्रति समर्थन उमड़ पड़ता था। आप ये रिपोर्ट में देखते चले जाइए। और जयराम रमेश का जो चीन के प्रति प्रेम था ना, वो कितना गहरा था, आप समझिए। किसी चीन यात्रा के दौरान जयराम रमेश ने देश के गृह मंत्रालय की सुरक्षा नीति पर सवाल खड़ा कर दिया। आप उम्मीद कर सकते हैं कि देश का एक केंद्रीय मंत्री चीन में हो और चीन के लिए भारत के ही एक दूसरे मंत्रालय, और वो भी गृह मंत्रालय पर सवाल खड़ा कर दे। आप देखिए, चीन की टेलीकॉम कंपनियों के भारत में आने के लिए पूरा जोर जयराम रमेश ने लगाया था। और जानते हैं क्या कहा था? यह कहा था कि भारत का गृह मंत्रालय चीन की कंपनियों को लेकर बिना किसी वजह के शक करता है। अब आप सोचिए, ये वही टेलीकॉम कंपनियां, और अब आप अंदाजा लगाइए कि पिछले साल ही प्रधानमंत्री मोदी ने कितने सारे ऐप्स पर पाबंदी लगाई है चीन के, कमर तोड़ दी है। लेकिन अब आप सोचिए कि 2010 के करीब में जयराम रमेश जो पर्यावरण मंत्री हैं, वो उनकी पैरवी कर रहे थे और अपने ही गृह मंत्रालय पर संदेह पैदा कर रहे थे। और इतना ही नहीं, इस पर गृह मंत्रालय ने तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को पत्र लिखकर इसकी शिकायत की थी। आप देख लीजिए। और उस समय जो मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे वो तो बहुत कम बोलने के लिए मशहूर थे, लेकिन इसके बाद भी उन्होंने जयराम रमेश को कड़ी फटकार लगाई थी। आप रिपोर्ट में देखते चले जाइएगा। और इस एपिसोड के लिए जयराम रमेश को माफी मांगनी पड़ी थी, लिखित में माफी मांगनी पड़ी थी चीन के लिए। आप ये भी देख सकते हैं। और जो जयराम रमेश हैं, उनके मन में चीन के प्रति कितना प्यार है, ये उनकी किताब में भी दर्शाया गया है। वहां की टेलीकॉम कंपनियों में जो भारत में आने की वकालत की थी, इसकी चर्चा उनकी किताब में भी है। और इसका जिक्र हाल ही में मशहूर वकील महेश जेठमलानी ने एक ट्वीट में किया है, ये आप देख सकते हैं। एक तरफ चीन ब्रह्मपुत्र नदी पर विशाल बांध बना रहा था, और क्यों बना रहा था आप समझ सकते हैं, भारत के खिलाफ एकदम पुरजोर तैयारी कर रहा था, बड़े-बड़े बांध बना रहा था जो भारत के लिए खतरा बनता जा रहा था। तो दूसरी तरफ जयराम रमेश चीन को Arunachal प्रदेश में आने देने के लिए अपनी ही सरकार में वकालत करते थे। आप देखिए कितना बड़ा कॉन्ट्रास्ट है। जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह Arunachal प्रदेश जाते थे ना, तो चीन उस पर आपत्ति खड़ी करता था, और उसी चीन को Arunachal प्रदेश में घुसने देने के लिए जयराम रमेश वकालत कर रहे थे। और जयराम रमेश ने यही नहीं किया, जब चीन के बांध से भारत के पूर्वे, पूरे उत्तरी पूर्वी हिस्से में खतरा बढ़ रहा था, उस समय उन्होंने अपने मंत्रालय के जरिए एक खतरनाक काम किया। जयराम रमेश ने अपनी ही सरकार की नीतियों के खिलाफ उत्तर पूर्व के राज्यों की सभी परियोजनाओं पर, बड़े ध्यान से सुनिएगा, पर्यावरण का सवाल खड़ा करते हुए रोक लगा दी। अब देखिए कितने सारे काम हो रहे हैं। एक तो Arunachal प्रदेश के सटे बॉर्डर में चीन काम कर रहा है, फिर ये बोल रहे हैं चीन को आप Arunachal प्रदेश में घुसने दीजिए, और जो अपनी योजनाएं हैं उस पर उन्होंने रोक लगा दी। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण खबर, जयराम रमेश ने पर्यावरण मंत्रालय के जरिए भारत में आने वाले FDI पर भी बेड़ियां लगा दी, रुकावट पैदा कर दी, बाधा खड़ा कर दिया। और देखिए कैसे पर्यावरण के सवालों को खड़ा करके भारत को पूरी तरह से विदेशी निवेश और विकास के मामले में निचले स्तर पर लाकर खड़ा कर दिया। जयराम रमेश को चीन से अत्यधिक लगाव था और जानते हैं चीन के प्रति अपने प्रेम को दर्शाने के लिए भारत को नीचे करने में, कमतर आंकने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी। और उन्होंने एक टर्म कॉइन किया था, आप देखिए नया शब्द चिंडिया। अब ये चिंडिया क्या है आप समझने की कोशिश कीजिए। इस देश का एक मंत्री, केंद्रीय मंत्री, इस तरह के शब्द गढ़ रहा था और चीन के लिए अपनी ही सरकार में जो जयराम रमेश काम कर रहे थे, खुलेआम उल्लंघन कर रहे थे, इस पर सरकार भी कोई कार्रवाई नहीं कर पा रही थी। आपके मन में सवाल उठ सकता है कि जब मनमोहन सिंह ने माफी लिखवा ली और ये लगातार काम कर रहे हैं, तब ये संकट क्यों, क्यों नहीं उसे हटा दिया गया? तो इसकी वजह भी मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि कांग्रेस ने और CommunistParty ने, यानी चीन की सरकार ने 2008 में ही समझौता किया था, जिसमें चीन और कांग्रेस एक दूसरे का, एक दूसरे के साथ देने का वादा कर रहे थे। और ये सब कब हो रहा था ये भी तो जानना चाहिए ना। ये सब तब हो रहा था जब यूपीए की सरकार ने खुद माना कि उसकी सरकार के दौरान चीन ने भारत की हजारों किलोमीटर जमीन पर कब्जा कर लिया था, और ये खुद रिपोर्ट में है, आप देख लीजिए। अब ऐसे में ये सवाल उठता है कि चीन के हितों के लिए काम करने वाले जयराम रमेश RahulGandhi की भारत जोड़ो यात्रा में किसका हित साध रहे हैं? साथियों, मानवाधिकार और पर्यावरण की रक्षा से बड़ी होती है इस राष्ट्र की अखंडता और सुरक्षा। लेकिन जब कुछ लोग पर्यावरण के नाम पर, मानवाधिकार के नाम पर इस राष्ट्र की अखंडता के साथ सौदा करने लगते हैं, उसे दांव पर लगा देते हैं, तो निश्चित रूप से यह मानकर चलिए कि उनकी नीति सही नहीं है और इसे आम आदमी उतनी आसानी से समझ भी नहीं पाता है। और यही इस देश के लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम ने किया है। उसने पर्यावरण के नाम पर, मानवाधिकार के नाम पर इस देश के विकास के रास्ते को अवरुद्ध करने का काम किया है। और एक बात याद रखिए कि कांग्रेस आज जिस स्थिति में है, अगर India First की भावना उसके मूल में नहीं होगी तो आज जिस स्थिति में है उससे भी बदतर स्थिति कांग्रेस की होती चली जाएगी। लेकिन जो चीजें दिख रही हैं दोस्तों, उससे यह भी पता चलता है कि भारत जोड़ोयात्रा कहीं India First की इस मूल भावना को तोड़ने की कोशिश तो नहीं है, साजिश तो नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।